Hello friends, question number next कहना चाह रहा है कि two equal balls are moving with the velocity u one and u two. हमारे पास दो इक्वल बॉल हैं। इक्वल बॉल होने का यहाँ पर मतलब ये है कि जो पहली बॉल का मास है वही दूसरी बॉल का मास है। ओके, और उनकी इनिशियल वेलोसिटी जो आपको दे रखी है वो दे रखी है u one and u two with elastic constant दे रखा है one upon two. Collide directly, सीधा संघट करती हैं। ओके, ध्यान से सुनना बेटा, जब दो बॉल आपस में सीधा संघट करती हैं तो अगर पहले वाली वेलोसिटी पॉजिटिव है तो दूसरे वाली वेलोसिटी हमेशा नेगेटिव होती है। लिसन केयरफुली, अगर दो बॉल डायरेक्टली या दो कोई भी दो बॉडीज़ अगर डायरेक्टली इम्पैक्ट करती हैं तो उसके लिए एक वेलोसिटी पॉजिटिव और दूसरे वाली वेलोसिटी नेगेटिव होती है। Show that the after impact half of the kinetic energy is lost. Impact के बाद जो है ना आधी जो है जो गतिज ऊर्जा का हरा का लॉस होता है, आधी गतिज ऊर्जा का लॉस होता है अगर वन माइनस के under root two u one बराबर हो one plus under root two u two. Okay, सीधा क्वेश्चन की बात करूंगा, समझने की कोशिश करना, सॉल्व करने जा रहा हूं बेटा। मेरे को गिवन that क्या गिवन है भाई, ई इज इक्वल टू कितना दे रखा है, ई इज इक्वल टू दे रखा है one upon two. Okay, the velocity of first ball, initial velocity of one ball कितनी है भाई, बराबर u one. Okay, and the velocity of other ball is कितनी है भाई, माइनस के u two. Due to direct impact, किस वजह से है, with the reason of direct impact. Direct impact के कारण दूसरे वाली वेलोसिटी कितनी होगी, यू टू होगी। क्लियर है ना? आगे की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन के अंदर जो है जो गिवन कंडीशन दे रखी है उसके अकॉर्डिंग चलूँगा बेटा मैं। Again the mass of the first ball, पहली बॉल का मास कितना है भाई, जो पहले वाली बॉल है उसका मास कितना है, सपोज दैट वो एम वन है। Okay, again mass of second ball, second ball का मास कितना है भाई, सपोज दैट वो मैंने मान लिया एम टू है। क्वेश्चन के अंदर मेरे को फिर गिवन है कि गिवन दैट, क्वेश्चन में दे रखा है two equal ball, equal balls, मतलब क्या निकल गया भाई, एम वन बराबर होगा एम टू के, मैंने मान लिया बराबर एम के है, नो प्रॉब्लम। आगे की तरफ चलते हैं। कहना चाह रहा है कि loss in energy, lost in energy, question आपका यह है कि अकॉर्डिंग टू गिवन कंडीशन, जो गिवन कंडीशन है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग गिवन कंडीशन आपको दे रखी है भाई कि lost of kinetic energy is equal to है, आधा है किसका, एक बटे दो into initial kinetic energy, initial kinetic energy. Question के अंदर साफ साफ कह रहा है, फिर बोल रहा हूँ मैं, two equal balls are moving with velocity U one and U two. दो इक्वल बॉल हैं, इक्वल बॉल होने का मतलब उनका मास जो है दोनों का बराबर है, एक की वेलोसिटी यू वन है, दूसरी की वेलोसिटी यू टू है। डायरेक्टली इम्पैक्ट करते हैं, डायरेक्टली कोलाइड होता है। डायरेक्टली कोलाइड होने की वजह से अगर एक की वेलोसिटी पॉजिटिव है तो दूसरे वाली बॉल की वेलोसिटी नेगेटिव होगी। क्लियर है ना? आगे की तरफ चलते हैं। Prove that after impact, after impact यानी संघट होने के बाद half of kinetic energy is lost, यानी इम्पैक्ट होने के बाद उनकी जो काइनेटिक एनर्जी है ना वो आधी घट जाती है। वही कहना चाह रहा हूँ मैं, मैं कहना चाह रहा हूँ गिवन कंडीशन के according the lost of energy, जो उनकी लोस्ट एनर्जी लोस्ट होती है, कितनी लोस्ट होती है, वो होती है जो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है उसकी आधी रह जाती है। ओके, फिर कह रहा हूँ after impact half of kinetic energy, impact हुआ, इम्पैक्ट होने के बाद जो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थी उस, उसका जो है आधा is lost of energy, lost of kinetic energy according to given condition. Clear है ना? यानी मतलब यह है कि जो गतिज ऊर्जा के अंदर जो कमी आ रही है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दी हुई है एक बटे दो into initial kinetic energy. Okay, चलते हैं आगे की तरफ। सबसे पहले मैं लॉस्ट ऑफ काइनेटिक एनर्जी की बात करूंगा। We know that lost of काइनेटिक एनर्जी फार्मूला क्या होता है भाई? इज इक्वल टू होता है एक बटे दो एम वन एम टू बटे एम वन प्लस के एम टू वन माइनस के ई स्क्वायर, और ये होता है U one minus U two का कंप्लीट स्क्वायर। ओके, उस तरफ चलते हैं। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी क्या है, आप इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से जानते हो भाई। जो पहले वाली बॉल है, आप इस चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से जानते हो, जो पहले वाली बॉल है उसकी वेलोसिटी you one है। ओके, तो फर्स्ट बॉल की काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी भाई? Kinetic energy of first ball, पहले वाली बॉल की काइनेटिक एनर्जी होगी बेटा एक बटे दो M one U one square, यही होगी ना। मैं कहना चाह रहा हूँ कि kinetic energy of second ball कितनी होगी भाई? वो होगी एक बटे दो एम टू माइनस के you to का स्क्वायर। वो एक अलग बात है, ये निकल करके आई one upon two M two U two square. Clear? मैंने वैल्यू डाली, लॉस ऑफ एनर्जी मेरे को according to given condition loss of kinetic energy बराबर है एक बटे दो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी के। मैंने वैल्यू डाली तो गिवन कंडीशन के अकॉर्डिंग मेरे पास क्या है, ये निकल करके आएगा बेटा एक बटे दो loss of kinetic energy M one M two बटे एम वन प्लस के एम टू वन माइनस के E square U one minus के you to का complete square is equal to एक बटे दो इंटू पहले वाली काइनेटिक एनर्जी है एक बटे दो M one U one square पहली बॉल के लिए, दूसरे वाली बॉल के लिए काइनेटिक एनर्जी है एक बटे दो M two U two square. Clear? आगे की तरफ चलते हैं, अगर यहाँ तक समझ आ चुकी बात तो नेक्स्ट देखता हूँ क्या होगा। आपको क्वेश्चन के अंदर साफ साफ दिया हुआ है कि मेरा जो एम वन है वो एम टू के बराबर है और मैंने उसको एम के बराबर मान लिया, तो यहाँ से मेरे पास कितना निकला बेटा, एक बटे दो तो हुआ ही है, ये वैल्यू डाली मैंने, ये तो हुआ मेरे पास ऊपर एम स्क्वायर बटे एम प्लस एम कितना हुआ टू एम, ये हुआ वन माइनस के ई स्क्वायर, ये हुआ you one minus के you to का स्क्वायर इज इक्वल टू एक बटे दो, एक बटे दो, एक बटे चार तो होएगा ये, एम वन एम टू दोनों सेम है, ओके, एक बटे चार, ये हुआ M U one square plus M U two square. Okay, आगे की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन के अंदर ई भी दे रखा है, देखो आप ई इज इक्वल टू कितना है, ई इज इक्वल टू है वन बाई टू, गिवन है ना। देखते हैं भाई ई की हेल्प से क्या रिजल्ट निकल करके आएगा। तो मैंने वैल्यू डाली और इसको कैलकुलेट किया, देखता हूँ कितना आता है। एक एम से एम कैंसिल होएगा, ऊपर कितना बचा एम अपॉन फोर बचाना यहाँ पे, और ये कितना हुआ वन माइनस के कितना हुआ ई स्क्वायर हुआ, और ये हुआ बेटा यू वन माइनस के यू टू का स्क्वायर हो रहा है, इज इक्वल टू कितना हो रहा है वन बाई फोर ये हुआ, और ये हुआ यू वन स्क्वायर प्लस के यू टू स्क्वायर। ओके, और इंटू एम, इस एम से ये एम कैंसिल, आगे की तरफ चलते हैं, इस चार से ये चार कैंसिल, वन माइनस ई की वैल्यू कितनी है एक बटे दो, वन माइनस ई की वैल्यू डाली एक बटे चार होएगा, ये हुआ मेरे पास यू वन माइनस के यू टू का complete square is equal to U one square plus के U two square. One minus एक बटे चार कितना निकल गया है तीन बटे चार, यू वन माइनस के यू टू का complete square is equal to U one square plus के यू टू स्क्वायर। आगे की तरफ चलते हैं भाई, यहाँ से मेरे पास कितना निकल कर के आया, चार की गुणा कर दी मैंने इधर, तीन तो आया ये, यू वन माइनस के यू टू का स्क्वायर इज इक्वल टू चार into U one square plus के यू टू स्क्वायर। आगे देखता हूँ गुणा करने के बाद कितना निकल रहा है, क्या हो रहा है। यहाँ से मेरे पास जो रिजल्ट निकल कर के आया कितना निकल गया भाई, ये हुआ तीन यू वन स्क्वायर प्लस के यू टू स्क्वायर माइनस के two U one U two is equal to चार यू वन स्क्वायर प्लस के चार यू टू स्क्वायर। ये कितना निकल गया भाई तीन यू वन स्क्वायर प्लस के तीन यू टू स्क्वायर माइनस के दो गुणा तीन U one U two minus के चार यू वन स्क्वायर माइनस के चार U two square. Okay, is equal to कितना ज़ीरो। कोई आपत्ति तो नहीं है ना। आगे की तरफ चलते हैं।
देखो आप, पहले वाला जो निकल करके आया बेटा चार यू वन में से एक तो निकला माइनस के यू वन स्क्वायर, दूसरे वाला निकला माइनस के यू टू स्क्वायर, माइनस के छः U one U two is equal to zero. Minus common ले लिया तो ये निकल गया बेटा यू वन स्क्वायर प्लस के यू टू स्क्वायर माइनस के, सॉरी माइनस माइनस प्लस छः U one U two is equal to zero. ध्यान से सुनना बेटा, क्वेश्चन के अंदर साफ साफ दिया है गिवन दैट क्या दे रखा है भाई, जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ इसके पीछे लिखा हुआ है, देखो आप ध्यान से। मेरा जो यू वन है बेटा वो तो यू वन है ही, जो यू टू है डायरेक्ट इम्पैक्ट की वजह से वो कितना है, माइनस के यू टू है ना, आपके सामने है ना, तो मैं इसी का यूज़ कर रहा हूँ। मेरे को गिवन दैट, गिवन दैट जो इनिशियल वैल्यू है यू वन की वो तो यू वन है ही, but U two is equal to है वो माइनस के यू टू है। क्यों? Due to direct impact, direct impact की वजह से। ओके, तो मैं करूँगा कि putting U two is equal to minus के U two, suppose that this is a equation है, इन ए इक्वेशन मेरे पास रिजल्ट कितना निकल करके आया, ये हुआ बेटा यू वन स्क्वायर प्लस के यू टू स्क्वायर माइनस के six U one U two is equal to zero. मैंने क्या करा भाई, ध्यान से देखना, मैंने U one U two square common ले लिया, ये बना यू वन बटे यू टू का स्क्वायर, मैंने यू टू स्क्वायर कॉमन लिया, माइनस के या प्लस के कितना बना भाई, प्लस के यू टू बटे यू टू का स्क्वायर बना, माइनस के छः यू वन यू टू बटे यू टू का square is equal to zero. ये तो उधर जाने के बाद ये मैंने कॉमन निकाल लिया इसके अंदर से, ओके, ये तो उधर जाने के बाद ज़ीरो हो चुका। यहाँ देखता हूँ बेटा, ये बना मेरे पास यू वन बटे यू टू, ओके, माइनस के छः यू वन बटे यू टू का स्क्वायर माइनस के छः यू वन बटे यू टू और प्लस के कितना हुआ वन इज इक्वल टू कितना हुआ ज़ीरो। सपोज कर रहा हूँ बेटा आपको समझाने के लिए, सपोज दैट यू वन बटे u two is equal to x, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी मेरे पास। तो यहाँ से मेरे पास कितना निकला, ये ये हुआ बेटा सीधा एक्स स्क्वायर माइनस के सिक्स एक्स प्लस के वन इज इक्वल टू ज़ीरो। आगे की तरफ चलते हैं, तो यहाँ से रिजल्ट मेरे पास कितना निकल करके आएगा भाई, यहाँ से मेरे पास रिजल्ट हो जाएगा, जब मैं इसके ऊपर हमारे पास फार्मूला होता है ए एक्स स्क्वायर प्लस के बी एक्स प्लस सी बराबर अगर ज़ीरो है, इसका फार्मूला कितना होता है भाई, एक्स बराबर होता है minus b plus minus under the root b square minus के चार ए सी अपॉन कितना होता है दो गुणा ए, यही होता है ना। मैंने इसके अंदर कंसेप्ट लगाया, एक्स बराबर कितना निकल गया, माइनस के छः का मतलब छः plus minus under the root <clears throat> छः का स्क्वायर कितना छत्तीस माइनस चार बटे दो, क्लियर है ना। तो यहाँ से x बराबर निकला इतना, तो आप हल कर ही लोगे, तीन प्लस माइनस दो अंडर दी रूट दो, ओके, तीन प्लस माइनस दो अंडर दी रूट दो। यहाँ से देखो आप छत्तीस में से चार गया कितना हुआ बत्तीस, आठ चौक बत्तीस, दो रूट दो आ जाएगा ना, बटे दो, दो कॉमन ले लिया मैंने, ख़त्म हो जाएगा। इस क्वांटिटी को देखो बेटा, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ध्यान से सुनना, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ये जो होगा ना बेटा, ध्यान से देखो आप, x बराबर जो होगा ना one plus minus under the root दो का स्क्वायर है ये। पहली संख्या का स्क्वायर देखो एक, इसका स्क्वायर खोल करके देखो वन, दूसरे का स्क्वायर देखो दो, प्लस का निशान अगर आप ले रहे हो तो प्लस दो अंडर दी रूट दो आएगा, माइनस का निशान लोगे वन प्लस दो माइनस दो अंडर दी रूट दो आएगा, अर्थात ये वाला जो है इस संख्या का स्क्वायर है। ओके, तो x बराबर कितना निकल गया बेटा, x बराबर निकला one plus minus under the root दो का कंप्लीट स्क्वायर। अब देखता हूँ x को मैंने क्या माना था, मेरे पास x इज इक्वल टू कितना था, यू वन बटे यू टू, तो यहाँ से कितना निकल गया बेटा, यू वन बटे u two is equal to हुआ कितना, one plus minus under the root दो का स्क्वायर। ओके, ध्यान से सुनना, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब मैंने जो है मान लिया जाए, मैं एक ध्यान से देखना, अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि सपोज दैट यहाँ से दो केस निकलेंगे, suppose that this is very important, मैं कह रहा हूँ कि अगर मान लिया जाए यू वन जो है वो ग्रेटर देन है यू टू से, तब तो आप लोगे अगर u one greater than u two है, देन इस पोजीशन में जो है यानी पहले वाली गेंद की जो वेलोसिटी है दूसरे वाली गेंद की वेलोसिटी से बड़ी है, तो हम लेते हैं हमेशा पॉजिटिव साइन। उस केस में मेरे पास क्या होगा, ये ये होगा बेटा यू वन बटे u two is equal to होगा one plus under the root दो का कंप्लीट स्क्वायर। इसके बटे में मैंने एक डाल दिया, इसके ऊपर नीचे मैंने one minus under root two से ऊपर गुणा किया और one minus under the root two से मैंने नीचे गुणा कर दिया, सॉरी सेम क्वांटिटी से गुणा कर सकता हूँ। ऊपर देखो कितना निकला, मेरे पास कितना निकल करके आया बेटा, ये निकला यू वन बटे U two is equal to, देखो आप ध्यान से सुनना, इसको क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ one plus under the root two, इसको लिख सकता हूँ one minus under the root two, इसकी पावर एक और बची हुई है उसको लिख सकता हूँ one plus under the root two, नीचे वाला बचा हुआ है उसको लिख सकता हूँ one minus under the root two, लिख सकता हूँ ना। इसको देखो आपको पता है A square minus B square is equal to होता है ए प्लस के बी ए माइनस के बी। तो जब इसके ऊपर कंसेप्ट लगाऊंगा कितना निकलेगा, पहली संख्या का स्क्वायर माइनस दूसरी संख्या का स्क्वायर बराबर कितना होगा भाई, ये होगा अंडर दी रूट दो का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। कोई दिक्कत तो नहीं है, नो टेंशन। ओके, आगे की तरफ चलते हैं। आपके माइंड के अंदर ये क्वेश्चन भी पैदा हो सकता है कि सर वन का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, नेगेटिव क्वांटिटी आएगी, डजेंट मैटर, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने जानबूझ करके पॉजिटिव ली है कि सर वन के अंदर से घट रहा है, आप ऐसे भी कर सकते हो वन का स्क्वायर माइनस अंडर रूट दो का स्क्वायर यानी वन माइनस के दो इज इक्वल टू माइनस के वन, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। ओके, नो प्रॉब्लम। चलो तो यहाँ से मेरे पास कितना निकला, ये तो निकल गई वैल्यू वन। फाइनली कितना निकला मेरे पास, ये हुआ यू वन बटे U two is equal to one plus under the root दो बटे one minus under the root दो, क्रॉस गुणा करो, one minus under the root दो U one is equal to उस तरफ कितना निकला, one plus under the root दो यू टू, यही है ना, निकल गया ना। प्रूफ देखते हैं क्या मांग रहा है भाई। आपका क्वेश्चन जो कह रहा है वो ये कह रहा है कि आपको रिजल्ट सिद्ध करना है one minus under root two U one is equal to one plus under root two U two, यही तो कह रहा है ना, इफ़ अगर ये कंडीशन है। ओके, समझ आ चुकी बात। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है, कमेंट बॉक्स के अंदर क्वेश्चन को डालिए, आई विल हेल्प यू। और हाँ, इस चैनल के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट कुछ भी नहीं है बेटा, क्लियर कट बात है ये। चलो बाय।